14 सितंबर से पार्लियामेंट सत्र शुरू होने जा रहा है। इसी संबंध में इस एडिटोरियल में हम चर्चा करने वाले हैं। सेफ सेशन कि भाई ये जो सत्र होगा यह जो है ज़्यादा से ज़्यादा सुरक्षित रहे, मतलब कोरोना वायरस से जो है बचा रहे, उसके लिए कहा गया है safe session. Parliament not only needs more space during a pandemic, parliament not only needs more space during a pandemic, कि भाई ये जो पेंडेमिक है, यानी कि पेंडेमिक का मतलब है वैश्विक महामारी, कि इस वैश्विक महामारी के दौरान, कोरोना वायरस के दौरान न केवल संसद को अधिक स्पेस की ज़रूरत है, अधिक जगह की ज़रूरत है, जबकि साथ ही साथ but also more time, parliament को अधिक समय की भी ज़रूरत है। एक बात ध्यान देना कि ये जो पार्लियामेंट है ना, इसके पहले हम कभी भी द आर्टिकल का प्रयोग नहीं करते हैं। बहुत अच्छी तरह से ध्यान रखना है इसको, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये। क्या है, कुछ आर्टिकल्स जो है ना वो ट्रेडिशन से डिसाइड होते हैं कि भाई जैसे हम पार्लियामेंट के पहले द का प्रयोग नहीं करते, लेकिन जैसे लोकसभा है या फिर राज्यसभा है, संसद के जो सदन है, इनके साथ हम द आर्टिकल का प्रयोग करते हैं। आगे देखते हैं, तो यहाँ तक मतलब हुआ कि भाई ये जो संसद है इसको ज़रूरत है, एक तो इसको स्पेस की भी ज़रूरत है, साथ ही साथ इसे अधिक समय की भी आवश्यकता है। द पार्लियामेंट सेशन, अब यहाँ पे ये द क्यों लगा हुआ है? अभी कुछ सेकंड पहले मैंने आपको बताया कि पार्लियामेंट के पहले द नहीं लगता। अब आपको दिखा हुआ लग रहा है यहाँ पे कि यहाँ पे तो पार्लियामेंट के पहले द लिखा हुआ है, नहीं, ये द आया है सेशन के लिए, सत्र के लिए, है ना, पार्लियामेंट सत्र के लिए आया है, पार्लियामेंट के लिए नहीं आया, इस सेशन के लिए आया। किस सेशन के लिए? वह सेशन जो कि 14 सितंबर से शुरू हो रहा है। तो द आर्टिकल का प्रयोग हम डेफिनेट चीज़ के लिए, अब यहाँ पे डेफिनेट हो गया ना भाई, किस सत्र की बात कर रहे हैं हम, हम बात कर रहे हैं उस सत्र की जो 14 सितंबर से शुरू होने जा रहा है, तो उस डेफिनेट सत्र के लिए हमने लगाया है द। तो the parliament session from September 14, जो कि 14 सितंबर से शुरू होने जा रहा है, विल सी मैनी फर्स्ट। अब देखो इसमें क्या लिखा है, विल सी मैनी फर्स्ट, यानी कि संसद का यह ऐसा, ऐसा सत्र होगा जिसमें कई बातें हमें प्रथम बार देखने को मिलेंगी, यानी कि कई सारी ऐसी चीज़ें, कई सारी ऐसी घटनाएं इस सत्र में हमें देखने को मिलेंगी जो संसद के इतिहास में पहली बार होंगी। जैसे कि अब एडिटोरियल आगे बताएगा कि ऐसी क्या-क्या बातें होंगी जो कि पहली बार हमें देखने को मिलेंगी। आगे देखते हैं, the Lok Sabha and the Rajya Sabha will alternate their sittings. Alternate का मतलब होता है परिवर्तित करना, बदलना, कि भाई लोकसभा और राज्यसभा will alternate their sittings. तो इनकी जो सिटिंग्स होंगी, यानी कि लोकसभा और राज्यसभा की जो बैठकें होंगी, उनको बार-बार परिवर्तित किया जाएगा, है ना, उनको अल्टरनेट किया जाएगा कि पहले लोकसभा की हो गई, फिर राज्यसभा की, फिर लोकसभा की, फिर राज्यसभा की, सो that, ताकि members can spread over both chambers, ताकि जो भी पार्लियामेंट के मेंबर्स हैं कैन स्प्रेड, स्प्रेड का मतलब है फैलना, Can spread over, spread over का मतलब है कि भाई इस जगह पे फैल सके। बोथ चैम्बर्स, कि हमारे दोनों की दोनों जो चैम्बर्स हैं, लोकसभा चैम्बर और राज्यसभा चैम्बर है, इन दोनों चैम्बर्स में जितने भी सदस्य हैं वे पूरी तरीके से फैल सकें। टू इंश्योर, यह सुनिश्चित करने के लिए फिजिकल डिस्टेंसिंग, कि भाई ये जो फिजिकल डिस्टेंसिंग की हम बात कर रहे हैं ना लगातार, कि भाई दूरी मेंटेन की जाए, कोरोना वायरस के चलते दूरी मेंटेन की जाए, तो इस दूरी को मेंटेन करने के लिए क्या किया जाएगा कि दोनों चैम्बर्स का प्रयोग किया जाएगा ताकि जो भी हमारे पार्लियामेंट मेंबर्स हैं वे फैल फैल के एक दूसरे से दूरी पर बैठ सकें। नेसेसिटेटेड बाय द, नेसेसिटेटेड का मतलब होता है आवश्यक बना देना, यानी कि फिजिकल डिस्टेंसिंग जिसे कि आवश्यक बना दिया गया है किसके द्वारा, by the COVID nineteen pandemic. Pandemic यानी वैश्विक महामारी, यानी कि कोविड नाइन्टीन वैश्विक महामारी के द्वारा फिजिकल डिस्टेंसिंग को आवश्यक या फिर अनिवार्य बना दिया गया है। तो उस आवश्यकता की पूर्ति करने के लिए ज़रूरी है कि दोनों चैम्बर्स में जो है हमारे जो भी पार्लियामेंट मेंबर्स हैं वह फैल कर बैठे। इवन द विजिटर गैलरीज, अब देखो पार्लियामेंट में क्या होता है कि विजिटर गैलरीज भी होती है कि भाई जो विजिटर आते हैं ना संसद के सत्र को देखना चाहते हैं वे वहाँ पर बैठ सकते हैं। लेकिन इस बार हम क्या करने जा रहे हैं, even the visitor galleries will be occupied by the MPs, कि भाई ये जो विजिटर गैलरीज होंगी उसमें भी सांसद ही बैठे हुए नजर आएंगे। ऑक्यूपाई का मतलब घेरना, स्थान को घेरना, तो विजिटर गैलरीज में भी एमपीज ही बैठेंगे। तो देखो काफ़ी सारी बातें हैं जो कि पहली बार होने जा रही है, इसीलिए लिखा है कि भाई ये ऐसा सत्र है जो कि मैनी फर्स्ट, इसमें कई बातें प्रथम बार देखी जाएंगी। There will be 18 sittings without any weekend break और हॉलीडे। अब देखो टोटल 18 बैठकें आयोजित की जाएंगी विदाउट एनी वीकेंड ब्रेक, मतलब किसी भी तरह का जो सप्ताह के अंत में जो ब्रेक होता है ना, यानी कि जैसे कि शनिवार या रविवार की छुट्टी होती है, तो इस तरह की कोई छुट्टी नहीं होगी, ना किसी तरह का कोई हॉलीडे होगा, ना किसी तरह का कोई अव-, अवकाश होगा, है ना। तो ये 18 बैठकें हैं जो हैं वो लगातार आयोजित की जाएंगी। द ब्रेक, संसद की जो बैठक होती है उसमें जो ब्रेक पीरियड होता है ना, between 1 P M and 3 P M, यानी कि 1 से लेकर 3 बजे के बीच में जो ब्रेक पीरियड होता है, वुड बी यूज्ड, तो उस जो ब्रेक है उसका प्रयोग किया जाएगा किस बात के लिए, टू डिसइंफेक्ट। डिसइंफेक्ट का मतलब होता है कि भाई ये जो एक तरीके से इन्फेक्शन से दूर कर, इन्फेक्शन को बचाने के लिए जब आप कुछ काम करते हो ना, जैसे कि किसी दवा का छिड़काव करना, तो उसको बोलते हैं disinfect, to disinfect the chambers. तो कुल मिला के यह जो इनका ब्रेक पीरियड होगा 1 से लेके 3 बजे के बीच में, उस ब्रेक पीरियड का प्रयोग ये जो विभिन्न चैम्बर्स हैं इनको डिसइंफेक्ट करने के लिए उसका प्रयोग किया जाएगा।
आगे देखते हैं, the presiding officer. Presiding officer का मतलब होता है वह व्यक्ति या वह ऑफिसर जो कि सदन की अध्यक्षता करता है, है ना। तो किसी भी सदन की अध्यक्षता करने वाले ऑफिसर को हम क्या बोलते हैं? Presiding officer. The presiding officers of both houses, तो दोनों सदन के जो अध्यक्ष होंगे, have had trial runs, have had trial runs. अब देखो यहाँ पे ये हैव आया, इसके बाद में ये जो हैड है ना, ये है वर्ब की थर्ड फॉर्म, ध्यान देना, ये है वर्ब की third form, present perfect tense है ये, हैव हैड ट्रायल रन्स, यानी कि जो भी अध्यक्षता करने वाले व्यक्ति हैं, ये जो हमारे दोनों सदन हैं, इन दोनों सदनों की अध्यक्षता करने वाले जो व्यक्ति हैं, उन्होंने क्या आयोजित कर लिया है, उन्होंने एक तरीके से ट्रायल होता है ना कि किसी भी चीज़ का ट्रायल करते हो आप, परीक्षण करते हो, तो उन्होंने पहले ही परीक्षण आयोजित करके देख लिया है कि हाँ भाई सारा का सारा सिस्टम ठीक है और हम इस तरह से हमारी बैठक को कंडक्ट करा सकते हैं। तो have had trial runs, trial का मतलब परीक्षण, ट्रायल रन्स का मतलब है कि भाई उन्होंने जो है परीक्षण पहले ही कर लिया है। But it will be a tough act, लेकिन यह एक कठिन कार्य होगा। But it will be a tough act for them and MPs, यानी कि जो संसद के दोनों सदनों के प्रेसाइडिंग ऑफिसर्स हैं, इसके अलावा जो हमारे विभिन्न एमपीस हैं, इन सब के लिए कठिन कार्य होगा। अब देखो ये हाइफन से लेके हाइफन तक जो बात कही गई है, ये बात कही गई है, ये जो हमारे एमपीस हैं ना, एमपीस के लिए क्या बात कही गई है, who are used to huddling together, कि भाई हमारे जो विभिन्न एमपीस हैं, हमारे जो विभिन्न सांसद हैं, वे इस बात के आदी हैं। यूज्ड टू का मतलब होता है किसी चीज का आदी होना, किसी चीज का अभ्यस्त होना। Are used to huddling together, huddle का मतलब होता है भीड़ में जमा होना, ग्रुप में इकट्ठा होना, है ना, भीड़ जुटाना उसको बोलते हैं, भीड़ में जो जमा होते हैं ना, are huddling together and speaking aloud. तो हमारे जो विभिन्न सांसद हैं वे किस बात के आदी हैं? वे इस बात के आदी हैं कि भीड़ में जमा हो जाते हैं, ग्रुप बना लेते हैं संसद के दौरान, संसद में ये जो बैठक आयोजित की जाती है उस दौरान, और एक साथ इकट्ठे हो जाते हैं और इसके अलावा जोर-जोर से बोलते हैं। तो इस प्रकार की इनकी आदत है। तो इस आदत से निपटना बड़ा मुश्किल होगा। क्यों? क्योंकि इस बार जो संसद का सत्र आयोजित होगा ना, उसमें सबको दूरी मेंटेन करने के लिए कहा गया है, तो एक तरीके से भीड़ जुटाने में बड़ी मुश्किल होगी। टू डेलिबरेट, तो यही एडिटोरियल कहना चाह रहा है कि भाई हमारे जो संसद हैं और हमारे जो प्रेसाइडिंग ऑफिसर्स हैं उनके लिए बड़ा ही कठिन काम होगा। टू डेलिबरेट, डेलिबरेट का मतलब है यहाँ पे विचार विमर्श करना, अक्रॉस टू चैम्बर्स, कि भाई ये जो दोनों चैम्बर्स हैं ना, इन दोनों चैम्बर्स में विचार विमर्श करना हमारे सांसदों के लिए बड़ा ही मुश्किल होगा। And keeping a safe distance, और साथ ही साथ सेफ डिस्टेंस को बनाए रखना, कीपिंग मतलब बनाए रखना, keeping a safe distance from one another, कि एक दूसरे से सुरक्षित दूरी बनाए रखना और दोनों चैम्बर्स में दूर दूर बैठे रहना और विचार विमर्श करना काफ़ी मुश्किल होगा हमारे सांसदों के लिए।
There will be no question hour, कि किसी भी तरह का प्रश्नकाल सत्र नहीं होगा। तो देख रहे हो ना आप, यानी कि बहुत सारी चीजें इस एडिटोरियल में, बहुत सारी चीजें ये जो हमारा संसद सत्र है इसमें बहुत ही नई होने वाली है। जैसे कि there will be no question hour, कि भाई किसी भी तरह का एक तरीके से प्रश्नकाल नहीं होगा। दो, यद्यपि members can get written answers to written questions, हालाँकि जो हमारे विभिन्न मेंबर्स हैं उनको कैन गेट रिटन आंसर्स, उनको लिखित उत्तर मिल सकते हैं टू रिटन क्वेश्चंस, कि भाई अगर लिखित प्रश्न दिए जाते हैं तो उन्हें लिखित जवाब मिल सकते हैं। आगे देखते हैं, the zero hour where any member can raise issues of urgent national importance. The zero hour एक तरीके से जो शून्यकाल होता है ना संसद में, उसके लिए कहा गया है। उस शून्यकाल में क्या होता है, शून्यकाल में ये होता है कि कोई भी जो मेंबर होता है वह उठा सकता है। यहाँ पे रेज का मतलब है उठाना, कि भाई शून्यकाल में संसद का कोई भी सदस्य किसी भी मुद्दे, किसी भी अर्जेंट मुद्दे को, किसी भी अर्जेंट राष्ट्रीय महत्व के मुद्दे को उठा सकता है। Will not be an hour. तो ये जो शून्यकाल होता है ना, ये जनरली एक घंटे का होता है, लेकिन अब ये शून्यकाल जो है एक घंटे का नहीं होगा। Will not be an hour but only thirty minutes. अब शून्यकाल के लिए सिर्फ थर्टी मिनट्स रखे गए हैं। The opposition has gone quiet, quiet का मतलब है शांत, चुप। The opposition has gone quiet on these changes in parliamentary modalities. Modalities का मतलब होता है तौर तरीके, कि भाई जो विपक्ष है वह बिल्कुल चुप है। हैज गॉन क्वाइट मतलब विपक्ष बिल्कुल ही चुप रहा है ऑन these changes, कि भाई संसद के सत्र में ये जो बदलाव किए गए हैं पार्लियामेंट्री मॉडलिटीज, कि संसद के जो तौर तरीके हैं उन तौर तरीकों में ये जो बदलाव किए गए हैं, इन बदलावों पर ऑपोजिशन विपक्ष जो है वो बिल्कुल चुप है। आफ्टर सम इनिशियल ऑब्जेक्शंस, हालाँकि विपक्ष ने कुछ, इनिशियल का मतलब होता है प्रारंभिक, मतलब पूर्व में आप करते हो ना, पहले तो मतलब क्या हुआ था कि भाई विपक्ष ने पहले कुछ ऑब्जेक्शंस उठाए थे, लेकिन बाद में विपक्ष जो है बिल्कुल चुप रहा। तो इनिशियल मतलब पहले, इनिशियल ऑब्जेक्शंस कि भाई जो विपक्ष है उसने पहले कुछ ऑब्जेक्शंस उठाए थे, कुछ आपत्तियाँ उठाई थी, लेकिन बाद में अपोजिशन ने जो है चुपचाप सारी की सारी बातें मान ली सरकार की कि ठीक है, अगर संसद को इस तरह से आयोजित करना है तो इसी तरह ठीक है। रिसेंटली, अभी हाल ही में हमें क्या देखने को मिला, the assemblies of opposition rule, यानी कि विपक्ष की सरकार के, विपक्ष की जो सरकार है ना जिन राज्यों में, जैसे कि केरल है, राजस्थान है, पंजाब है, वेस्ट बंगाल है, ये कुछ ऐसे राज्य हैं जिनमें कि विपक्ष जो है सरकार में है। तो इन राज्यों की ये जो असेंबलीज के जो सत्र आयोजित किए गए थे, met and none of them had a question hour, तो इनके जो सत्र आयोजित किए गए थे उन सत्रों में किसी भी तरह का प्रश्नकाल नहीं था। यानी कि ये जो असेंबलीज में लोग बाग इकट्ठे हुए थे, इनके जो है विधायक बैठे थे, और नन ऑफ देम है ना, किसी भी असेंबली में हमें ये नहीं देखने को मिला कि प्रश्नकाल रहा हो।
द एग्जीक्यूटिव ब्रांच, ध्यान देना, जब हम क्या करते हैं, सरकार की किसी भी ब्रांच का उल्लेख करते हैं और उस ब्रांच के माध्यम से हम सरकार की उस ब्रांच की बात करना चाहते हैं, तब हम उसके आगे भी द आर्टिकल का प्रयोग करते हैं। जैसे कि हमारी न्यायपालिका ब्रांच है या फिर कार्यपालिका है, विधायिका है, इनके लिए हम क्या, इनको हम द के साथ जो है यूज़ करते हैं। द एग्जीक्यूटिव ब्रांच यानी कि सरकार की जो कार्यपालिका है, हैज़ एक्सपेंडेड, उसने क्या किया है, फैला दिया है। क्या किया है, फैला दिया है। इट्स पावर ग्लोबली, यहाँ पे ग्लोबली का मतलब है पूर्ण रूप से, यहाँ ग्लोबली का मतलब वैश्विक रूप से नहीं है, यहाँ ग्लोबली का मतलब है पूर्ण रूप से, completely. The executive branch has expanded its power globally, कि भाई जो हमारी कार्यपालिका है यानी कि जो सरकार है, इसने अपनी ताकत को पूरी तरीके से फैला दिया है। In the wake of, in the wake of का मतलब है के चलते, के कारण स्वरूप। In the wake of the pandemic यानी कि कोरोना वायरस के वैश्विक महामारी के चलते, वैश्विक महामारी के कारण कार्यपालिका ने अपनी पावर को पूरी तरीके से फैला दिया है। And not rarely, and not rarely, rarely का मतलब क्या होता है, मुश्किल से, एंड नॉट रेयरली। अब देखो रेयरली का मतलब पहले ये नेगेटिव शब्द है, इसके आगे एक और नॉट लगा दिया, तो जब दो नेगेटिव जुड़ जाते हैं ना तो मामला क्या हो जाता है, positively. And not rarely using it as a facade for aggrandizement. Facade का मतलब होता है मुखौटा, यानी कि किसी की आड़ में किसी चीज को जब आप अंजाम देते हो ना तो उसको बोलते हैं फसाड। कि भाई इस आड़ में, जैसे हम कहें कि भाई यार कोरोना वायरस की आड़ में आप ये कर रहे हो मतलब है ना, तो इस तरह से बोला जाता है, उसको कहते हैं फसाड, किसी चीज की आड़ में मुखौटा। एग्रा एग्रांडाइजमेंट, एग्रांडाइजमेंट का मतलब होता है जब आप किसी चीज को एग्रांडाइजमेंट के लिए करते हो, इसका मतलब है आप उस चीज को इसलिए करते हो कि आप अपने महत्व को दिखाना चाहते हो, आप अपनी पावर का प्रदर्शन करना चाहते हो, तो ये होता है एग्रांडाइजमेंट का मतलब। तो यही एडिटोरियल कहना चाहता है कि and not rarely using it as a facade for aggrandizement. तो भाई एडिटोरियल बात करता है कि ठीक है, सरकार ने कोरोना वायरस के चलते अपनी पावर को एक्सपेंड कर दिया है और शायद ही सरकार जो है ये जो पावर को एक्सपेंड किया है ना कोरोना वायरस के चलते, इस पावर का प्रयोग शायद ही सरकार जो है वह अपने महत्व को दिखाने के लिए या अपने पावर को दिखाने के लिए कर रही है, यानी कि इस मुखौटे का, यानी कि कोरोना वायरस के मुखौटे का प्रयोग सरकार शायद ही कर रही है, है ना। आगे देखते हैं, the attenuation of parliament. Attenuation, attenuation का मतलब होता है यहाँ पे कमी, कम करना किसी चीज को। द एटेन्यूएशन ऑफ पार्लियामेंट, तो यानी कि ये जो एक तरीके से आप कह सकते हो कि ये जो संसद है ना, इसकी जो ताकत को कम किया गया है। Overshadowed by a strong executive, overshadowed by a strong executive. The attenuation of parliament, कि भाई ये जो पार्लियामेंट की जो है एक तरीके से कमी आना, पार्लियामेंट में कमी आना। ओवरशेडो, ओवरशेडो का मतलब होता है छाया डाल देना, किसी के महत्व को कम कर देना बाय अ स्ट्रॉन्ग एग्जीक्यूटिव। तो अब हमें क्या देखने को मिल रहा है वर्तमान में पार्लियामेंट में? हमें ये देखने को मिल रहा है कि एक तरीके से एक ऐसी एग्जीक्यूटिव अस्तित्व में है जिसमें कि एक तरीके से जो पार्लियामेंट है ना, इसमें दोनों, दोनों, दोनों का रोल होता है। एक तरीके से सरकार का भी रोल होता है और विपक्ष का भी रोल होता है, दोनों बराबरी की भूमिका निभाते हैं। लेकिन कोरोना वायरस के चलते हमें क्या देखने को मिला है कि जो सरकार का पक्ष है वह बहुत ज़्यादा मजबूत हो गया है। तो यही यहाँ पे लिखा गया है ओवर शेडोड, कि भाई इस पर छाया पड़ गई है, यानी कि एक तरीके से सरकार का पलड़ा जो है ना वह भारी हो गया है और जो विपक्ष का पलड़ा है वह उसका महत्व कम हो गया है, वह ओवर शेडो में चला गया है। Has been a concern in India, तो यह जो है एक चिंता का विषय रहा है। Has been a concern in India even before the pandemic, corona virus के आने के पहले से ही हम जो है ये देखते रहे हैं। क्या देखते रहे हैं कि भाई पार्लियामेंट में सरकार का जो पलड़ा है वह ज़्यादा मजबूत नज़र आता है, इसके अलावा जो विपक्ष है उसका महत्व कम होता हुआ नजर आता है। तो ये जो बात है ना, ये चिंता का विषय है हमारी संसद के लिए। क्यों? क्योंकि संसद में हमें पक्ष और विपक्ष दोनों को बराबर महत्व देना चाहिए। तो हैज़ बीन अ कंसर्न, यह एक चिंता का कारण रहा है, एक चिंता का विषय रहा है। कहाँ पर? भारत में, even before the pandemic, corona virus के आने से पहले, पेंडेमिक के भी पहले। आगे देखते हैं, in ensuring executive accountability, in ensuring सुनिश्चित करने में क्या, एग्जीक्यूटिव अकाउंटेबिलिटी, कि कार्यकारी जो जवाबदेहिता होती है, यानी कि जो सरकार की जो जवाबदेहिता होती है ना, उसको सुनिश्चित करने में। एंड वॉइसिंग, वॉइस का मतलब है आवाज उठाना, एंड वॉइसिंग पीपल्स कंसर्न, और लोगों की जो समस्याएं हैं, लोगों के जो कंसर्न्स हैं, लोगों की जो चिंताएं हैं, उनके लिए आवाज उठाना। Parliament's role was found wanting. अब देखो पार्लियामेंट का रोल क्या है, पार्लियामेंट का रोल है एक तरीके से, पार्लियामेंट के काफ़ी सारे रोल हैं, उन रोल की अगर हम बात करें तो क्या है कि भाई क्या होना चाहिए, हमें यह सुनिश्चित करना चाहिए कि जो कार्यकारी है यानी कि जो सरकार है उसकी जवाबदेहिता को सुनिश्चित किया जाए। इसके अलावा जो जनता है, जनता की जो चिंताएं हैं, जनता से संबंधित जो मुद्दे हैं, जनता की आवाज़ को संसद में उठाया जाए। लेकिन ये जो बातें हैं ना, इन बातों में हमें क्या देखने को मिला, पार्लियामेंट के रोल में कमी पाई गई। Parliament's role was found wanting, wanting का मतलब है यहाँ पे कमी होना, कमी पाना, फाउंड यानी पाया गया है और वांटिंग मतलब कमी। तो ये जो रोल है ना पार्लियामेंट का, कि भाई पार्लियामेंट के रोल के तहत बातें आती हैं कि आम आदमी की आवाज़ को उठाया जाए, इसके अलावा सरकार की जवाबदेहिता सुनिश्चित करनी जाए, लेकिन यह बातें हमें पार्लियामेंट में देखने को नहीं मिली। तो देख रहे हो ना आप, जहां भी पार्लियामेंट का प्रयोग होगा बिना द आर्टिकल के पार्लियामेंट का प्रयोग हम करेंगे। आगे देखते हैं, इन लॉ मेकिंग, कि भाई कानून निर्माण में, it was increasingly being railroaded. देखो रेल रोड का मतलब क्या होता है? रेल रोड का मतलब होता है जल्दबाजी में करना। भाई जैसे कि मानो संसद में किसी बिल को पास करना है तो सरकार क्या करती है, जल्दबाजी में बिना उस पर विचार विमर्श किए जब उस बिल को पारित करा देती है ना, तो उसे कहा जाता है rail road. It was increasingly being railroaded by the executive. अब ये देखो यहाँ पर फिर हमने द एग्जीक्यूटिव, द एग्जीक्यूटिव के माध्यम से हम फिर वही कहना चाहते हैं कि भारत की जो कार्यपालिका है ना, उस कार्यपालिका का हवाला देना चाहते हैं हम, इसलिए कहा द एग्जीक्यूटिव, यानी कि जो हमारी कार्यपालिका है उसके लिए। ध्यान देना, अगर एग्जीक्यूटिव का प्रयोग हम सामान्य तरीके से करते हैं ना, जैसे कि हम कहें कि भाई देश में एक कार्यपालिका का होना जरूरी है, तो वहाँ पर हम द का प्रयोग नहीं करेंगे, वहाँ पर हम द एग्जीक्यूटिव नहीं कहेंगे। द एग्जीक्यूटिव हम तभी कहेंगे जब एग्जीक्यूटिव के माध्यम से हम ये बताना चाहते हो कि ये कार्यपालिका का हवाला देना चाहते हो ना, यानी कि सरकार की ब्रांच के, सरकार की ब्रांच का उल्लेख अगर हम करना चाहते हैं तब हम द एग्जीक्यूटिव बोलेंगे, अन्यथा अन्यथा अ एग्जीक्यूटिव भी कह सकते हैं। आगे देखते हैं, तो देखो क्या हुआ कि लगातार हमें ये देख रहे थे कि कानून निर्माण की जो प्रक्रिया होती है लॉ मेकिंग, उसमें लगातार ये चलन बढ़ता जा रहा था। क्या होता जा रहा था लगातार? It was increasingly being railroaded by the executive. कि एग्जीक्यूटिव क्या कर रही थी, हमारी जो कार्यपालिका है, हमारी जो सरकार है, वो क्या कर रही थी कि जो भी बिल आ रहे थे ना, उन बिल को सरकार को लगता था कि इस बिल को पास करना जरूरी है, तो बिना कोई ज़्यादा विचार विमर्श किए उस बिल को जो है पास करा दिया। तो ऐसा हमें देखने को मिल रहा था, है ना, ऐसा बार बार हमें देखने को मिल रहा था, ऐसा हो रहा था, being railroaded by the executive. आगे देखते हैं, दीज अनहेल्थी ट्रेंड्स. तो ये जो है ना हमारी स्वास्थ्य, हमारा जो पार्लियामेंट है उसके लिए हेल्थी ट्रेंड नहीं है ये, ये कोई अच्छे लक्षण नहीं है ये कि आप जो है एक तरीके से अपनी मनमानी कर रहे हो, अपनी मर्जी चला रहे हो। नहीं, संसद का जो तौर तरीका होता है उसको आप पालन किया जाना चाहिए, प्रत्येक बिल पर पूरा विचार विमर्श होना चाहिए, ऑपोजिशन का भी पूरा रोल किसी भी कानून के निर्माण में होना चाहिए। तो द अनहेल्थी ट्रेंड्स का मतलब है चलन, अपीयर। तो ये जो अनहेल्थी ट्रेंड्स हैं हमारी पार्लियामेंट्स में, ये जो चलन है अपीयर प्रतीत होते हैं, to have been accelerated. Accelerate का मतलब होता है और ज़्यादा बढ़ा देना, to have been accelerated by the pandemic. तो हमारी संसद में पहले से ही जो खराब ट्रेंड चल रहे थे, यानी कि एक तरीके से सरकार का जो पक्ष है वह मनमाने तरीके से पार्लियामेंट को चला रहा था, तो इस मनमाने तरीके को ऐसा लगता है कि इस पेंडेमिक ने, इस कोरोना वायरस ने और ज़्यादा बढ़ा दिया है। तो ये जो अनहेल्थी ट्रेंड्स हैं अपीयर ऐसा प्रतीत होते हैं टू हैव बीन एक्सेलरेटेड, कि और ज़्यादा बढ़ गए हैं, किसके माध्यम से? पेंडेमिक के माध्यम से।
The government must be held accountable, कि भाई जो सरकार है must be held accountable, the government. अब देखो एक बात और ध्यान देना, जब ये गवर्नमेंट का प्रयोग अगर हम जनरली बात करते हैं ना, तब हम गवर्नमेंट के आगे द का नहीं, द का प्रयोग नहीं करते। लेकिन अगर हमें पता है कि किस गवर्नमेंट की बात हो रही है, अब यहाँ पे इस एडिटोरियल में हमें बिल्कुल स्पष्ट रूप से क्लियर है कि भाई जो राइटर जो कहना चाहता है ना, वह पढ़ने वाले को पता है कि किस गवर्नमेंट की बात हो रही है। यहाँ पे बात की जा रही है इंडियन गवर्नमेंट की। तो मैंने बताया आपको द का सिर्फ एक ही कॉन्सेप्ट है कि जहाँ भी मामला डेफिनेट हुआ आपको द लगा देना है। अब इसीलिए यहाँ पे लिखा गया है द गवर्नमेंट, कि द गवर्नमेंट यानी वो जो इंडियन गवर्नमेंट है ना उसकी बात हो रही है। The government must be held accountable by parliament on the management of the pandemic, कि भाई सरकार को जो है जवाबदेह ठहराया जाना चाहिए संसद के द्वारा। द गवर्नमेंट मस्ट बी, यहाँ ये देखो होल्ड, होल्ड या फिर held accountable, hold accountable, held accountable, इसका मतलब है एक तरीके से जवाबदेह ठहराना बाय पार्लियामेंट, कि भाई संसद के द्वारा सरकार को जरूर जवाबदेह ठहराना चाहिए on the management of the pandemic, कि भाई ये जो कोरोना वायरस का मैनेजमेंट, कोरोना वायरस का प्रबंधन जिस तरीके से सरकार ने किया है उसको लेकर सरकार को कोरोना वायरस के प्रबंधन के लिए जिम्मेदार ठहराया जाना चाहिए। But that is not all, लेकिन यह पूरा नहीं है, यह काफ़ी नहीं है, but that is not all. There is a long list of issues, editorial कहता है कि अभी तो और भी काफ़ी लंबी लिस्ट है। There is a long list of issues, कि काफ़ी सारे और भी मुद्दे हैं जिनका कि पार्लियामेंट में जिक्र किया जाना चाहिए, जिनके लिए सरकार को जिम्मेदार ठहराया जाना चाहिए, जिनके ऊपर पूरी की पूरी चर्चा परिचर्चा होनी चाहिए। There is a long list of issues that requires detailed attention. Editorial कहता है कि there is a long list of issues, कि भाई मुद्दों की एक लंबी श्रृंखला है जिनके लिए हमें जरूरत है, रिक्वायर्स डिटेल्ड अटेंशन, यानी कि जिन मुद्दों पर विस्तृत रूप से ध्यान दिया जाना चाहिए। एंड डेलिबरेशन, डेलिबरेशन का मतलब है चर्चा परिचर्चा करना है ना, बाय पीपल्स रिप्रेजेंटेटिव, यहाँ पीपल्स रिप्रेजेंटेटिव आया है सांसदों के लिए कि भाई जो सांसद हैं उनके द्वारा परामर्श किया जाना चाहिए, विचार विमर्श किया जाना चाहिए। तो ऐसे हमारे पास कई सारे मुद्दे हैं जिनके के ऊपर बात होनी चाहिए और सरकार को इन बातों के लिए जो है पूरी तरीके से जिम्मेदार ठहराया जाना चाहिए। अब एडिटोरियल बताता है कि कौन-कौन से मुद्दे हैं जिन पर व्यापक चर्चा परिचर्चा की आवश्यकता है, जैसे कि such as China's aggression on the LAC. LAC का मतलब है line of actual control, Bharat और चाइना के बीच की जो बॉर्डर है ना उसे हम बोलते हैं एलएसी। एग्रेशन का मतलब है एक तरीके से आक्रामक रुख, उसको कहा गया है aggression. China's aggression on the LAC, कि भाई जो चाइना बार-बार एलएसी पर आक्रामक रुख दिखा रहा है, तो यह भी एक बहुत महत्वपूर्ण मुद्दा है जो कि हमारी पार्लियामेंट के लिए इंपॉर्टेंट है। द चैलेंजेस, चुनौतियां ऑन द इकोनॉमिक फ्रंट, देश के आर्थिक पहलू को लेकर है ना, फ्रंट का मतलब है यहाँ पे मोर्चा, कि भाई जो देश का आर्थिक मोर्चा है, कुल मिला के देश के जो आर्थिक हालात हैं, देश की अर्थव्यवस्था के सामने जो चुनौतियां हैं, उन पर भी चर्चा परिचर्चा होनी चाहिए।
The centres refusal, refusal मतलब इनकार कर देना, to meet its commitment, commitment का मतलब है प्रतिबद्धता, to states under the GST regime. अभी कुछ ही दिनों पहले हमने बात की थी, मैंने आपको बताया था कि भाई केंद्र सरकार ने जो है एक तरीके से जो विभिन्न राज्य है ना, इनको जीएसटी का पैसा देना है। भाई क्या हुआ था कि जब जीएसटी लागू किया गया था ना, तो जीएसटी लागू करने के दौरान क्या हुआ था, केंद्र सरकार ने टैक्स वसूल करने की लगभग सारी पावर्स अपने हाथ में ले ली थी। फिर राज्यों ने कहा था कि भाई जब आप टैक्स वसूल करने की पूरी पावर अपने हाथ में ले रहे हो तो हमें एक तरीके से अब टैक्स जो है उसका घाटा वाटा लगेगा तो उसका क्या होगा। तब केंद्र सरकार ने कहा था कि आगे आने वाले पाँच सालों तक आपको जो भी टैक्स का घाटा लगेगा ना, उस टैक्स के घाटे की भरपाई हम करेंगे। तो वही था जीएसटी जो है ना, वो कंपनसेशन केंद्र सरकार को विभिन्न राज्य सरकारों को देना था, लेकिन वो नहीं दिया। तो ये मुद्दा भी उठाया देना चाहिए, सेंटर रिफ्यूजल, कि भाई केंद्र सरकार का इनकार कर देना टू मीट, मिलने में क्या, इट्स कमिटमेंट, कि भाई केंद्र सरकार ने जो अपनी प्रतिबद्धता दोहराई थी ना, केंद्र सरकार ने जो प्रतिबद्धता विभिन्न राज्यों के प्रति दर्शाई थी कि हाँ जीएसटी के माध्यम से जो टैक्स आएगा उसका उचित अनुपात में बंटवारा विभिन्न राज्यों में किया जाएगा और विभिन्न राज्यों को जो भी टैक्स की कमी होगी ना वो पूर्ति की जाएगी। लेकिन केंद्र सरकार ने मना कर दिया, केंद्र सरकार ने वर्तमान में बोल दिया कि नहीं भाई हम जो है आपको पैसा नहीं दे सकते क्योंकि हमारे खुद के पास ही पैसा नहीं आ पा, आ पाया है उतना, है ना। तो इस पर भी जो है चर्चा की जानी चाहिए ना। रेजिम, रेजिम का मतलब होता है शासन, किसी भी तरह का कोई सिस्टम, उसको कहा जाता है रेजिम। तो ये जो केंद्र सरकार ने इनकार किया है ना कि भाई केंद्र सरकार ने अपनी प्रतिबद्धता को पूरा करने से मना कर दिया है जो विभिन्न राज्यों के प्रति थी, अंडर किसके तहत, द जीएसटी रेजिम, कि भाई जीएसटी शासन के तहत केंद्र सरकार को जो प्रतिबद्धताएँ विभिन्न राज्यों के प्रति निभानी थी उन प्रतिबद्धताओं को निभाने से केंद्र सरकार ने मना कर दिया। तो ये भी एक बड़ा महत्वपूर्ण मुद्दा बनता है जिस पर चर्चा होनी चाहिए। The coming election in Bihar in the midst, in the midst of का मतलब होता है के बीच, द पेंडेमिक, कि इस कोरोना वायरस के बीच में बिहार के इलेक्शन आने वाले हैं, यह भी एक बहुत महत्वपूर्ण मुद्दा है। The situation in Jammu and Kashmir, Jammu and Kashmir में जो हालात बने हुए हैं इन पर भी लेकर चर्चा पर चर्चा होनी चाहिए। And worsening ties, worsening ties का मतलब है खराब होते हुए संबंध, टाइज का मतलब है यहाँ पे संबंध, वर्सनिंग यानी खराब होते हुए, विद इंडियाज नेबर्स, कि भारत के अपने पड़ोसी मुल्कों के साथ खराब होते हुए संबंध। तो ये सारे के सारे कुछ ऐसे मुद्दे हैं जो कि संसद में चर्चा के मूल बिंदु होने चाहिए। द कांग्रेस, अब एक बात और ध्यान देना कि ये जो राजनीतिक पार्टी होती है ना, इनके साथ भी हम द का प्रयोग करते हैं, लेकिन करते क्यों हैं? देखो English कहाँ से बनी है, हमारी English आती है, English जो है भारत की लैंग्वेज तो है नहीं, English है इंग्लैंड की लैंग्वेज। तो अब मैंने आपको बताया कि द का प्रयोग हम करते हैं उस चीज़ के लिए जो कि डेफिनेट होती है, या फिर ऐसी चीज़ जिसके बारे में सभी को पता होता है कि भाई हाँ किसकी बात हो रही है। तो जब अब जैसे हम इंग्लैंड में बात करें तो पहले क्या था, हमारे पास सिर्फ दो पार्टीज थी, जैसे कि लेबर पार्टी, कंजर्वेटिव पार्टी, दो प्रमुख पार्टी हैं, दो दो ये जो है ना बहुत ही बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट या डोमिनेंट पार्टी है। तो जब भी इन पार्टीज़ का जिक्र होता था तो पता होता था कि भाई लेबर पार्टी की बात हो रही है, कंजर्वेटिव पार्टी की बात हो रही है, तो हमने इनके आगे द लगाना चालू कर दिया। धीरे धीरे ये बात जो है प्रचलन में आ गई, ट्रेंडिंग में आ जाती है ना बातें, ट्रेंड ट्रेंड करने लग जाती हैं। तो बस फिर हमने जो है ये जो जो भी हमारी पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं इनके साथ हमने द लगाना स्टार्ट कर दिया है ना। तो इस तरह से क्या होता है कि कुछ चीज़ें जो है ना, लैंग्वेज जो है ये ट्रेडिशन के साथ काम करती है। एक और उदाहरण के तौर पर समझो आप, जैसे कि मैं आपको कहूँ स्कूल। अब स्कूल क्या है, एक English वर्ड है, लेकिन अब हिंदी में भी हम स्कूल का प्रयोग करते हैं। तो हम क्या बोल देते हैं कि सा, सारे के सारे स्कूलों में ये प्रावधान किया गया है, जबकि स्कूल के साथ एस लगना चाहिए ना, इसका प्लूरल बनने के लिए एस लगना चाहिए, लेकिन नहीं, हमने क्या किया, धीरे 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 ट्रेडिशन होते होते क्या हुआ, स्कूल जो है हमने हिंदी शब्द मान लिया। अब स्कूल का हमने जब बहुवचन बनाया तो हमने उसको स्कूलों बोल दिया। इसी तरह से फिल्म है, उसका बहुवचन क्या बनेगा, फिल्म्स बनेगा, लेकिन फिल्म को हमने हिंदी शब्द मान लिया तो फिल्म को हम फिर हमने उसका प्लूरल क्या बना दिया, फिल्में बना दिया। तो इस तरह से क्या है, लैंग्वेज जो है एक ट्रेडिशन पे काफ़ी डिपेंड करती है। जो जैसे जैसे हम धीरे धीरे बोलते चले जाते हैं ना, उसी अनुसार हमारे रूल्स जो हैं धीरे धीरे परिवर्तित होते चले जाते हैं। तो इस तरह से क्या है, इस तरह से ध्यान में रखना, मैं ये बात बता रहा था आपको कि भाई किस तरह से ये जो है पॉलिटिकल पार्टीज़ के आगे हम अगर द का प्रयोग करते हैं तो क्यों करते हैं। इस तरह से एक ट्रेंड बन गया और फिर हम जो है पॉलिटिकल पार्टीज़ के आगे द का प्रयोग करने लगे। तो the Congress has been combative. Combative का मतलब होता है लड़ाकूपन होना, लड़ाका होना, है ना, एक तरीके से जो एक आपका जो आक्रामक रुख होता है ना, तो उसको बोलते हैं कॉम्बेटिव आपका रुख है, मतलब आप जो है बहुत ही एकदम लड़ने की मुद्रा में हो, आप जो है एक आक्रामक मुद्रा में हो, उसको बोलते हैं combative. The Congress has been combative on these issues, कि अगर इन मुद्दों की बात करें, ये जो सारे के सारे मुद्दों की हमने चर्चा की, इन मुद्दों की अगर हम बात करें तो जो कांग्रेस पार्टी है हैज़ बीन कॉम्बेटिव, तो कांग्रेस पार्टी ने इन मुद्दों को लेकर एक तरीके से जो लड़ाके का रुख होता है ना, एक तरीके से आक्रामक जो अंदाज होता है, वो अंदाज कांग्रेस पार्टी ने अपनाया है ऑन these issues. While जबकि द गवर्नमेंट, फिर यहाँ पे द गवर्नमेंट किसके लिए आया है ना, इंडियन गवर्नमेंट के लिए, has not been very responsive. लेकिन कांग्रेस पार्टी ने जो ज़बरदस्त आक्रामक रुख अपनाया है, उस आक्रामक रुख के प्रति भारत सरकार जो है वह उसने कोई प्रतिक्रिया नहीं दी है। Has not been very responsive मतलब बहुत ज़्यादा प्रतिक्रिया उन सवालों के जवाब भारत सरकार ने नहीं दिए जो कि कांग्रेस ने उठाए। रीजनल पार्टीज, क्षेत्रीय पार्टीज की अगर हम बात करें, इन पावर, क्षेत्रीय पार्टीज जो कि सत्ता में है, अपीयर, वे प्रतीत होती है टू ओवरवेल्म्ड। ओवरवेल्म्ड का मतलब होता है छा जाना, किसी चीज को घेर लेना, आप्लावित कर लेना। Overwhelmed by the pandemic to pay attention to other issues. अब देखो इसका मतलब क्या है, इसका मतलब यह है कि क्षेत्रीय पार्टियां कोरोना वायरस के चलते, यानी कि क्षेत्रीय पार्टी जो है ना, उन्हों, उनको कोरोना वायरस ने पूरी तरीके से घेर लिया है। कोरोना वायरस क्षेत्रीय पार्टीज पर इस तरह से हावी हो गया है कि क्षेत्रीय पार्टी जो है अन्य मुद्दों पर ध्यान ही नहीं दे पा रही। क्षेत्रीय पार्टीज का जो पूरा की पूरा ध्यान है वह कोरोना वायरस की ओर स्थापित हो गया है। ये ये इस लाइन का मतलब है। रीजनल पार्टीज इन पावर कि भाई जो क्षेत्रीय पार्टीज हैं जो कि सत्ता में हैं, अपीयर ऐसा प्रतीत होता है टू ओवरवेल्म्ड कि उन क्षेत्रीय पार्टीज को पूरी की पूरी तरीके से घेर लिया गया है। किसके द्वारा? पेंडेमिक के द्वारा। और वे to pay attention to other issues, और जो क्षेत्रीय पार्टीज हैं वे अन्य मुद्दों पर अपना ध्यान नहीं दे पा रही। आगे देखते हैं, the government has eleven bills to replace ordinance. Ordinance का मतलब होता है अध्यादेश। अब ये अध्यादेश क्या होता है? देखो, जब कभी हमें ऐसा लगता है ना कि किसी कानून की अर्जेंट जरूरत है तो राष्ट्रपति के साइन हुए और कानून को पारित कर दिया जाता है और उसको जो है कानून मान लिया जाता है। लेकिन इसके बाद में वो जो, वो क्या है, ऑर्डिनेंस है। इसके बाद में छः महीने के भीतर भीतर ये जो ऑर्डिनेंस बना है ना, इस ऑर्डिनेंस पर लोकसभा राज्यसभा में चर्चा होके इसको बिल का रूप देना होता है। इसको पूरी तरीके से, भाई कानून किस तरह से बनता है? कानून बनता है कि कोई भी मुद्दा उठा, कि कोई भी कानून है, लोकसभा राज्यसभा में डिस्कशन होता है, लोकसभा से पारित होता है, राज्यसभा से पारित होता है, राष्ट्रपति के साइन होते हैं। नियम तो ये होता है कानून बनने का। लेकिन कभी-कभी हमें ऐसा लगता है कि अर्जेंट नियम की जरूरत है, कोई अर्जेंट कानून की जरूरत है, तो राष्ट्रपति के हस्ताक्षर के माध्यम से ऑर्डिनेंस पारित कर दिया जाता है। लेकिन ऑर्डिनेंस पारित करने के छह महीने के भीतर भीतर संसद के माध्यम से अगर उसे कानून का रूप नहीं मिलता है तो उस ऑर्डिनेंस को निरस्त मान लिया जाता है। तो इस तरह के हमारे पास क्या है, the government has eleven bills to bills to replace ordinance, कि सरकार के पास 11 बिल मौजूद हैं अभी और वे 11 बिल को पारित करना है संसद में, तब जाके संसद ने जो ऑर्डिनेंस, जो सरकार ने जो ऑर्डिनेंस लेके आई थी ना सरकार, तब जाके वे ऑर्डिनेंस कानून में बदलेंगे। The bill to replace taxation and other laws. अब देखो, जैसे कि एक बिल है हमारे पास क्या, उसमें यह बात की गई है, रिप्लेस करने की बात की गई है, प्रतिस्थापित करने की बात की गई है कि taxation and other laws, relaxation, relaxation का मतलब है छूट, ऑफ सर्टेन प्रोविजंस का मतलब है प्रावधान, ऑर्डिनेंस 2020 कि भाई एक जो है टैक्स से जुड़ा हुआ हमारे पास ऑर्डिनेंस है, उस ऑर्डिनेंस में ये बात की गई है which will seek to amend, amend का मतलब होता है परिवर्तित करना, सुधारना, संशोधित करना, which will seek का मतलब है चाहना, which will seek to amend the income tax act to enable, enable का मतलब है सक्षम बनाना, योग्य बनाना, 100% डिडक्शन यानी कि 100% कमी करना, डिडक्शन का मतलब है कमी करना, to donations made to the PM CARES fund. अब देखो इसका मतलब क्या है कि एक ऐसा बिल हम पारित करने जा रहे हैं, उस बिल में ये बात की गई है कि कोई भी व्यक्ति अगर कोई भी व्यक्ति पीएम केयर फंड में जो भी डोनेशन देगा, उस डोनेशन पे जो टैक्स की छूट जो उसे मिलेगी ना, वो पूरी की पूरी 100% मिलेगी। एक तो ये बिल है हमारे पास, है ना, ये ऑर्डिनेंस है जिसको कि बिल का रूप दिया जाना है। आगे देखते हैं, अब ये जो बिल है ना, ये जो टैक्स से, इनकम टैक्स से जुड़ा हुआ जो बिल है, is a controversial one among them, यह एक विवादास्पद, is a controversial one among them. और भी हमारे पास काफ़ी सारे बिल हैं, और भी कई ऑर्डिनेंसेस हैं जिनको कि बिल का रूप दिया जाना है, और भी काफ़ी ऑर्डिनेंसेस हैं जिनको कि कानून का रूप दिया जाना है, काफ़ी सारे हैं, उनमें से एक ये है जो कि काफ़ी विवादास्पद है। The opposition and the government, कि विपक्ष और सरकार must work together to turn the session into an opportunity. Sir, पक्ष को और विपक्ष को दोनों को मिलकर काम करना चाहिए ताकि इस संसद, इस सत्र को परिवर्तित किया जा सके एक अवसर में, to share views on all these questions, कि भाई ये जो सारे की सारे प्रश्न, ये जो सारे की सारे मुद्दे हमारे सामने हैं, इन प्रश्नों पर जो है पक्ष और विपक्ष अपने विचारों को साझा कर सकें, ऐसे अवसर के रूप में हमें इस सत्र का प्रयोग करना चाहिए। एंड प्रेजेंट, और पक्ष और विपक्ष को क्या करना चाहिए, प्रेजेंट करना चाहिए। किस चीज को प्रेजेंट करना चाहिए? अ यूनाइटेड, एकजुट, रीअश्योरिंग, आश्वस्त करने वाला, reassuring front before the country, और कंट्री के सामने, हमारे देश के सामने पक्ष और विपक्ष दोनों को एकजुटता से भरा, आश्वस्त करने वाला एक तरीके से आचरण करना चाहिए। ये एडिटोरियल जो है फाइनली बात करता है।